जयप्रकाश विश्वविद्यालय के सभी स्टूडेंट्स के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट सूचना जारी। जी हाँ दोस्तों, यह सूचना बहुत ही इंपॉर्टेंट है 2020-23 पार्ट वन के स्टूडेंट्स के लिए। बीए, बीएससी, बीकॉम, साइंस लिए हो, आर्ट लिए हो, कॉमर्स लिए हो, सभी स्टूडेंट्स वीडियो को पूरा ध्यान से देखो। 20-23 पार्ट वन के छात्रों का लगातार एक सवाल बार बार आ रहा है और अभी अभी जो न्यू सूचना जारी हुआ है नोटिस के साथ आपको लाइव प्रूफ वीडियो में दिखाएंगे, ठीक है ना। उससे पहले आप लोग अपने मोबाइल फोन का गूगल ओपन कर ले। यदि अगर आप इस वीडियो को लैपटॉप या कंप्यूटर से देख रहे हो तो भी गूगल ओपन कर लो। यहाँ पर सर्च बॉक्स में टाइप कर दो J P V admission dot O R G, लिखकर आपको सर्च कर देना है। जैसे लिखकर सर्च करेंगे आपके सामने एक नया विंडो ओपन हो जाएगा। जयप्रकाश विश्वविद्यालय से जुड़ी पल पल की अपडेट हमारे चैनल Maurya Guru Academy पर डाला जाता है। यदि अगर आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो सब्सक्राइब कर लो, नीचे लाल कलर का सब्सक्राइब का ऑप्शन दिख रहा होगा, क्लिक कर दो। दोस्तों लगातार स्टूडेंट सवाल कर रहे हैं कि सर 2020-23 का एडमिशन होने के बाद एग्जाम फॉर्म का कोई अता पता नहीं चल रहा है, ना ही परीक्षा को लेकर कोई पता चल रहा है। लेकिन दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि परीक्षा जो है इसी महीने में आपका लिया जाएगा। लेकिन एग्जाम फॉर्म की बात करें तो कभी भी एग्जाम फॉर्म का जो है शेड्यूल जारी हो सकता है, कभी भी एग्जाम फॉर्म ऑनलाइन मोड में भरा जाएगा, कभी भी शुरू हो सकता है, ठीक ना। विश्वविद्यालय ने सारा रूटीन तैयार कर लिया है, लेकिन यहाँ पर जब बात करें विश्वविद्यालय की नोटिस की तो एक और एक तरफ से नोटिस जारी हो रहा है, जो ये इसको देखने के बाद सभी स्टूडेंट्स के मूड को ही ऑफ करना पड़ेगा, यानी मूड ही चेंज हो जाएगा। जी हाँ, जो आप लोगों का जो है एक मतलब संभावना बना हुआ है उस संभावना भी खत्म हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर एक नोटिस जारी हुआ है विश्वविद्यालय की तरफ से जो मैं आपको दिखाने वाला हूं। तो दोस्तों सबसे पहले तो आप लोग यार दिल थाम कर बैठ जाओ और देख लो अस्थि अच्छे से, ठीक है ना, क्योंकि इस नोटिस को पढ़ोगे ना तो उसके बाद आपका जो है ना बहुत ज़्यादा मतलब आप सोचोगे और बहुत ही बुरा भला बोलोगे भी यूनिवर्सिटी को, क्योंकि यूनिवर्सिटी जो है लगातार आप लोगों को निराश ही निराश कर रही है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और आपको दिखाते हैं। हे गाइस, यहाँ पर देख सकते हो एवरीवन, सभी स्टूडेंट्स को मैं नोटिस लेकर आ गया हूँ और यहाँ पर देख सकते हैं जयप्रकाश, पहले तो मैं आपको यह बता दूं कि जयप्रकाश विश्वविद्यालय का ही नोटिस है, यहाँ पर देख सकते हैं, और यह नोटिस कार्यालय की तरफ से दिया गया है। जी हाँ, कार्यालय की तरफ से आदेश जारी हुआ है। सबसे पहले तो मैं आपको यह बता दूं कि बिहार सरकार गृह विभाग विशेष शाखा के ज्ञापांक जी आपदा, जी हाँ, यहाँ पर बताएंगे छः जनवरी दो हज़ार बाईस द्वारा कोविड महामारी के जनित परिस्थितियों के मद्देनजर सभी महाविद्यालय एवं स्नातकोत्तर विभाग जैसे कि महाविद्यालय और स्नातकोत्तर विभागों में सामान्य शिक्षण कार्य दिनांक 21/1/2022 तक बंद रहेंगे पूर्ण रूप से। जी हाँ, यहाँ पर बताया जा रहा है कि शिक्षण का कार्य ऑनलाइन मोड से होता रहेगा। जी हाँ, जिसका लिंक माननीय प्रतिकुलपति एवं कुल सचिव को उपलब्ध कराना सुनिश्चित करेंगे। यहाँ पर यह भी बताया जा रहा है कि जयप्रकाश विश्वविद्यालय छपरा के अधीनस्थ सभी कार्यालय यथा विश्वविद्यालय, जी हाँ दोस्तों, विश्वविद्यालय मुख्यालय, महाविद्यालय एवं स्नातकोत्तर विभाग यदि 50% तक उपस्थित के, उपस्थित के साथ कोविड नाइन्टीन के साथ खुले रहेंगे। जी हाँ, यहाँ पर बताया जा रहा है दोस्तों कि 50% ही विश्वविद्यालय पूरी तरह से खुला रहेगा, बाकी 50% जो है पूरी तरह से बंद रहेगा। दोस्तों यहाँ पर यह भी बताया जा रहा है कि प्रोटोकॉल के साथ सख्ती से पालन करते हुए खुले रहेंगे, सभी कार्यालयों में आगंतुकों का प्रवेश वर्जित होगा। यहाँ पर यह भी बताया जा रहा है कि अतिथियों की विशेष राज्य सरकार के प्रावधानों प्रतिबंधों का सम्यक रूप से पालन करना अनिवार्य होगा। जी हाँ, माननीय कुलपति के महोदय, यहाँ पर देख सकते हैं, माननीय कुलपति के महोदय के आदेश अनुसार यह नोटिस जारी किया गया है सभी स्टूडेंट्स के लिए। अब दोस्तों इस नोटिस को पढ़ने के बाद क्या आपको लगता है, क्या सोच में आ रहा है आपके? सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि इक्कीस जनवरी तक पूरी तरह से बंद है, ठीक है। अब इक्कीस जनवरी तक बंद है तो स्टूडेंट्स के मन में ये भी सवाल उठ रहा होगा कि सर इक्कीस जनवरी तक जब ये विश्वविद्यालय बंद है और कॉलेज बंद है तो कैसे हमारा एग्जाम फॉर्म भरा जाएगा। चिंता ना करिए, चिंता करने की कोई बात नहीं, चिंता नहीं चिंतन करिए, ठीक ना। एग्जाम फॉर्म की बात करें जहां तक दोस्तों, तो एग्जाम फॉर्म आप लोगों का जो है ऑनलाइन मोड में भरा जाएगा, ठीक ना। ऑनलाइन मोड में एग्जाम फॉर्म भरा जाएगा और, और आप लोगों को भरने के बाद फिर जाकर कॉलेज में डॉक्यूमेंट सिर्फ जमा करना है। तो इसमें टेंशन लेने वाली कोई बात नहीं है, ठीक है ना। एग्जाम फॉर्म ऑनलाइन मोड में कभी भी शुरू हो सकता है, रूटीन पूरी तरह से विश्वविद्यालय तैयार कर लिया है। तो एग्जाम फॉर्म ऑनलाइन मोड में भरा जाएगा और ऑनलाइन अपने मोबाइल फ़ोन, लैपटॉप, कंप्यूटर से ही भर सकते हैं। यदि अगर आप इस वीडियो को लैपटॉप से देख रहे हैं या कंप्यूटर से देख रहे हैं या मोबाइल फ़ोन से देख रहे हैं, अगर आपके पास मोबाइल फ़ोन है ना, आज की डेट में तो हर किसी के पास एंड्रॉयड मोबाइल फ़ोन है, ठीक ना। तो एंड्रॉयड यार आपके पास मोबाइल फ़ोन होगा ही होगा, तभी आप इस वीडियो को देख रहे हो, ठीक ना। तो आप लोग चिंता मत करो, ऑनलाइन एग्जाम फॉर्म जो है आप लोग अपने मोबाइल से ही ऑनलाइन भर सकते हो। लेकिन आप लोग जब ऑनलाइन एग्जाम फॉर्म भरा जाएगा ना, तो मैं आपको लाइव प्रूफ एक विद्यार्थी का भरकर दिखा दूंगा, आप लोग चिंता ना करें, ठीक है। अब यहाँ पर बात करेंगे परीक्षा को लेकर, तो परीक्षा को लेकर जो दोस्तों आप लोगों ने सवाल किया है उसका एक गाइडलाइन जारी होगा, ठीक है। आप लोगों का जो है परीक्षा का न्यू गाइडलाइन जारी होगा जिसको लेकर आप लोग परीक्षा देंगे। तो दोस्तों न्यू गाइडलाइन का मतलब ये है कि आप मास्क, सैनिटाइजर, ग्लव्स और बहुत सारे ऐसे गाइडलाइंस है जो जिसका आपको पालन करना होगा। हो सकता है परीक्षा आपका असाइनमेंट पर भी हो सकता है, ठीक है ना। असाइनमेंट का मतलब ये होता है कि आपका पेपर जो है घर पर ही लिख कर ले जाकर कॉलेज में जमा कर देना है, वो विश्वविद्यालय को ले जाकर सीधा डायरेक्ट कॉलेज के अधिकारी जो है पहुँचा देंगे। तो ऐसे भी परीक्षा होता है, ठीक है ना। तो इसमें चिंता करने की बात नहीं है, परीक्षा आप लोगों का होगा, ठीक है। तो आप लोग वेट करें, जैसे ही अपडेट आएगा हम आपको पल पल की इन्फॉर्मेशन देते रहेंगे। चलिए वीडियो को यहीं से समाप्त करते हैं, नेक्स्ट वीडियो लेकर आएंगे बहुत जल्द। तब तक के लिए टेक केयर, गुड बाय, जय हिंद, जय वंदे मातरम।